तो दोस्तों मैं बनाने जारी हूँ आज मैदा की पूरी जिसके लिए मैंने यहां पे मैदा ले लिया है और उसमें हम एड करेंगे यह हमारा है रिफाइंड ओयल यह हमने काला जीरा लिया हुआ है यह नमक और यहां पर मैंने गरम पानी करके रखा है तो आज हम मैदे की पुड़ी बनाएंगे मैदे में हम तेल एट कर देते हैं थोड़ा ज्यादा ही क्वएंटिटी में तेल हम एट करेंगे तक कि जो हमारा मैदा का पुड़ी बनेगा वो सॉफ्ट हो वगगा एकदम ही अब हम इसमें नमक एट कर देंगे और इसके बाद जो हमने काला जीरा रखा था वो हम एट कर देंगे इसमें आपको अगर काला जीरा ना पसंद था आप आजवाइन भी आइड कर सकते हैं बट मैदे के पुड़ी में काला जीरा का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे इन सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है मिक्स करने के बाद देखिया अब यह मिक्स हो चुका है अब हम इसका एक डो रेडी करेंगे जिसके लिए मैंने यहापे गरम पानी ले लिया हुआ है आप मीडियमी गरम पानी ले ज्यादा बॉल पानी ना ले गरम पानी तो मैंने मिलियम ही गरम किया हुआ था आटा गीला हो सकता है तो थोड़ा थोड़ा ही आट करें और अच्छे से डो बनाएं एक डो थोड़ी सॉफ्ट होनी चाहिए जो हम आटा गुंदेंगे उसको हलकी हातों से ही गुंदेंगे और वो हलकी सी थोड़ी नरम होनी चाहिए आटा तो यह हमारा डो बन रहा है तो यह हमारा डो बनके रेड़ी है आप देख सकते हैं मैंने इसको बहुत ही शॉफ्ट लगाया हुआ है तो हमारा अच्छे से लगने के बाद 15 तक हम इस डो को ऐसे छोड़ देते हैं इसके बाद हम इसकी कूरी बनाएंगे तो 15 मिन तक हम छोड़ देते हैं इसको तो काट लेंगे, पहले हम, सारे लोईया मेडियम साइज में कट करके रख लेंगे, तो यह हमने लोईया कट करके रख लिया है, अब हम इनको सारे अच्छे से गोल गोल कर लेते हैं, अब हम इसकी पूडिया बनाते हैं, तो यह मैंने ले लिया है, गोल करके, अब हम इसको पूरी बेलेंगे, ऐसे करके हम 4-5 अच्छे से बेल लेंगे, उसके बाद हम तलेंगे, तो यह तेल हमारा गरम हो गया है, इसमें हम पूरी तल लेंगे, पूरी को हम तेल में डालके, अच्छे से इसको डिप करेंगे, ताकि पूरी हमारी अच्छे से फुल जाए, तो आप यह देख सकते हैं, पूरी हमारी कितनी अच्छे से फुल गई है, अब दूसरे तरफ पलटके हम अच्छे से पका लेते हैं, तो यह पूड़ि हमारी बन गई है अब हम इसको निकाल देते, आप देख सकते हैं पूड़ि कितनी अच्छे इसी फुलिए तो आप ऐसा ही करके सारे पूड़ि बना लीजिए अब मैंने पूड़ि सारी तर लिया, अब हम इसको सर्फ कर लेते हैं तो दोस्तों यह पूड़ी बनके मैदा की एकदम तयार है, तो यह देख सकते हैं, आप एकदम ही soft हुई है मैदे की पूड़ी, आप ऐसे करके भी देख सकते हैं, तो यह मैंने मैदा के पूड़ी बनाके रेडी कर लिए, तो आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी, तो अपने अपने घरों में बनाईएगा, और मुझे कॉमेंट कीजेगा, और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजेगा